में भी रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से किस माउस तकनीकी का उपयोग किसी वस्तु के प्रॉपर्टीज तक पहुँचने के लिए किया जाता है? हम जब भी किसी फाइल और फोल्डर की जो प्रॉपर्टीज़ को देखते हैं तो माउस से किस तरह से देखते हैं? तो यहाँ पे लिखा हुआ है drag, drop, right click, left click. तो यहाँ पे हम राइट क्लिक से प्रॉपर्टीज़ को देखते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ। तो मैं आ चुका हूँ डेस्कटॉप पे और ये मेरे पास एक फ़ाइल है, ये पीएसडी फाइल है। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे जाऊँगा, उसके बाद मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ को देख सकता हूँ। तो इसका जो सही आंसर है वो है राइट क्लिक। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रैम के संदर्भ में कथन गलत है? तो रैम को लेकर के कौन सा कथन गलत है उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है रैम सीधे सीपीयू द्वारा पहुँच योग्य है, ये एकदम सही है। रैम कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी का एक हिस्सा है। रैम का उपयोग उस डेटा को संग्रहित करने के लिए किया जाता है जिसे वर्तमान में सीपीयू द्वारा संशोधित किया जाता है, ये भी ठीक है। रैम प्रकृति में अस्थिर है, ठीक है, ये भी ठीक है। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो है रैम कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी का एक हिस्सा है। तो ये कथन गलत है, यानी कि हमारी जो रैम होती है वो प्राइमरी मेमोरी होती है, ना कि सेकेंडरी मेमोरी। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर है? दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर यानी कि जो हमारे कंप्यूटर के लिए थ्रेट पैदा करता है उसको बोलते हैं यहाँ पे दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर, यानी मलेशियस सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीरो का जलता हुआ शहर रोब, ये तो है ही नहीं है, मॉलवेयर, पेन ड्राइव और सीसी क्लीनर। तो इसका जो सही आंसर है वो है मॉलवेयर। मॉलवेयर हमारे कंप्यूटर के लिए हानिकारक होता है। यहाँ पे इसका सही आंसर है मॉलवेयर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, MS Word में चयनित टेक्स्ट के साइज और फॉन्ट स्टाइल और आकार को बदलने के लिए कौन सा मेन्यू विकल्प प्रयुक्त होता है? तो यहाँ पे देखिए थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो जाती है स्टूडेंट्स को। तो यहाँ पे लिखा हुआ है चयनित टेक्स्ट, इसका मतलब है सेलेक्टेड टेक्स्ट। सेलेक्टेड टेक्स्ट के साइज को, फॉन्ट स्टाइल को और आकार को बदलने के लिए किस मेन्यू का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सरल आंसर है, देखिए यहाँ पे पेज लेआउट ये भी नहीं है, इंसर्ट, फॉन्ट, फॉर्मेट, पेंटर। तो इसका जो सही आंसर है वो है फॉन्ट। यहाँ पे पूछ रहा है सेलेक्टेड टेक्स्ट के साइज, फॉन्ट स्टाइल और आकार को बदलने के लिए हम किस मेन्यू का प्रयोग करते हैं? तो हम फॉन्ट में जाते हैं। यहाँ पे मैं आ चुका हूँ MS Word में और जैसे ही मैं इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करता हूँ उसके बाद मैं यहाँ से कर सकता हूँ। तो ये सारे जो फीचर्स हैं ये फॉन्ट के ही हैं, ठीक है, फॉन्ट मेन्यू के। तो यहाँ पे जो फॉन्ट ग्रुप है यहाँ से हम अपने टेक्स्ट की साइज को कम और ज़्यादा ईजिली कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, MS Word में आपके द्वारा संदर्भित की गई पिछली क्रिया को पाने के लिए कौन सा कुंजी संयोजन प्रयुक्त होता है? ये पूछ रहा है कि हमें लास्ट एक्शन के लिए हम किस कुंज, हम किस शॉर्टकट की का यूज करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो control Y, control Z, control X, control S. तो यहाँ पे हम लास्ट एक्शन को एक्सेस करने के लिए कंट्रोल जेड का यूज करते हैं। तो इसका सही आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्शन स्क्रीन या इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले डिवाइस पर स्थिर छवियों की श्रृंखला की प्रस्तुति को कहा जाता है। इसका मतलब हुआ कि जो प्रोजेक्शन स्क्रीन होती है या फिर इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले डिवाइस होती है, तो उस डिवाइस पर स्थिर छवियां की श्रृंखला यानी जो स्थिर फोटोज इमेजेज होती हैं उनको जब प्रस्तुत करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो स्लाइड शो, स्लाइड श्रृंखला, स्लाइड छवि, स्लाइड कंप्यूटर। तो यहाँ पे जो ऑप्शंस है ना, ये थोड़े से कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे दिए गए हैं। तो यहाँ पे हम उसको स्लाइड शो कहेंगे। जैसे कि यहाँ पे मैं पावर पॉइंट ओपन करूंगा तो यहाँ पे हमारी जितने भी स्लाइड्स होती हैं उनको हम इजीली यहाँ से शो कर करके क्लिक करके इजीली देख सकते हैं। तो ये स्लाइड शो होता है। तो इसका सही आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, वन जी बी बराबर है, one G B is equal to. तो यहाँ पे आप इजीली बता सकते हो। देखिए यहाँ पे एक हज़ार चौबीस किलोबाइट, एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट, एक हज़ार चौबीस बिट्स। तो इसका जो सही उत्तर है वो है एक हज़ार चौबीस एम बी। तो यहाँ पे आप नहीं जानते कि M B, G B, T B और पेटाबाइट, जेटाबाइट, एक्साबाइट ये सब क्या होती हैं, तो मेरा वीडियो देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, कंप्यूटर स्क्रीन में एक छवि की सबसे छोटी इकाई है। पूछ रहा है कि कंप्यूटर में जो हमारी डिस्प्ले होती है, जिसमें मतलब कंप्यूटर स्क्रीन है, अब जो भी उसमें जो इमेजेज या फोटोज बनते हैं वो उसकी जो सबसे छोटी इकाई होती है वो क्या होती है। जैसे यहाँ पे रोशनी, सारणी, पिक्सल्स, एमबी। तो इसका सही आंसर है पिक्सल्स, यानी हमारी जो इमेज होती है वो पिक्सल्स से बन के बनती है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर है पिक्सल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, कोई दस्तावेज मुद्रित होने से पहले कैसा दिखेगा यह जांचने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जा सकता है। अब देखिए इसको समझने के लिए आप इस तरह से समझ सकते हैं कि मुद्रित यानी प्रिंट होने से पहले, कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट करने से पहले हमें वो देखना है तो हम किस कमांड का उपयोग करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे फाइल प्रीव्यू दिया गया है, पूर्व print, print preview, standard preview. तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे इसका एकदम सही आंसर है प्रिंट प्रीव्यू। इसका सही आंसर है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे MS Word में स्ट्राइक थ्रू फॉन्ट प्रभाव का क्या उपयोग है। तो यहाँ पे देखिए कंफ्यूज करने के लिए क्या लिखा गया है, यह चयनित टेक्स्ट के ऊपर एक रेखा खींचता है, गलत है। यह चयनित टेक्स्ट के मध्य से होकर एक रेखा खींचता है, ये सही है। यह चयनित टेक्स्ट के नीचे एक रेखा खींचता है, नहीं, ये भी गलत है। यह टेक्स्ट बेस लाइन के नीचे छोटे अक्षर बनाता है, तो ये भी गलत है। तो इसका सही आंसर है बी, यह चयनित टेक्स्ट के यानी कि ये सेलेक्टेड टेक्स्ट के मध्य से होकर एक रेखा खींचता है। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली करके बता देता हूँ।
MS Word में आ गया, यहाँ पे मैं इसका फॉन्ट साइज इंक्रीज कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने ये टेक्स्ट सेलेक्ट किया हुआ है, अब स्ट्राइक थ्रू मुझे यूज करना है, तो यहाँ पे देखिए इसका ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है स्ट्राइक थ्रू, इस पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एकदम बीच से होकर के एक लाइन बनाता है, ठीक है, यही इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, एम एस पावर पॉइंट में हम स्लाइड शो की शुरुआत से कुंजी का उपयोग करके और वर्तमान स्लाइड शो से कुंजी का उपयोग करके चला सकते हैं। ये पूछ रहा है कि जब हम स्लाइड शो की शुरुआत करते हैं तो किस कुंजी का यूज करते हैं और वर्तमान स्लाइड शो में होते हैं तो किस कुंजी का यूज करते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है F five, F seven, F six, F eight, ये भी गलत है, F seven shift plus F seven ये भी गलत है, F five shift F five.
तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर है डी।
यहाँ पे आपकी जो प्रेजेंटेशन है, यहाँ पे मान के चलिए कि मैं एक यहाँ पे और ले लेता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो स्लाइड ले रखी। अब यहाँ पे मेरे को, जैसे मैं यहाँ पे हूँ तो यहाँ पे मैं एफ फाइव प्रेस करूँगा तो ये शुरू से चलेगी, जो प्रेजेंटेशन है वो शुरू से रन होगी इस तरह से, कुछ इस तरह से रन होगी। लेकिन मान के चलिए कि आप जिस स्लाइड शो पे हो उसको आपको रन करना है तो आपको शिफ्ट के साथ में एफ फाइव प्रेस करना है, shift F five, shift F five press किया तो जो हमारी प्रेजेंट स्लाइड है वो रन होगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, यदि आप एम एस पावर पॉइंट 2010 में प्रेजेंटेशन को समाप्त करना चाहते हैं तो आपको दबानी होगी एस्केप की, बैक स्पेस की, एंटर की, एफ वन की। अब देखिए MS Word का 2021 का, 2019 का या फिर 2016 का जो वर्जन यूज करते हैं वो स्टूडेंट यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। वो ये सोचते हैं कि यार 2010 का तो पता नहीं, हमने तो 2016 या फिर 19 का यूज किया था। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, जो कि 2010 में यूज होती है वही 2021 में यूज होती है, ठीक है। तो वो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक कंफ्यूज करने के लिए 2010 लिखा गया है। तो सिंपल यहाँ पे हम प्रेजेंटेशन को समाप्त करने के लिए एस्केप की का यूज करते हैं। एस्केप की प्रेस की और आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो समाप्त हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से कौन सा एप्लीकेशन प्रोग्राम आमतौर पर पीडीएफ फाइलों को देखने के लिए उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे जो पीडीएफ फाइलों को देखने के लिए किस एप्लीकेशन प्रोग्राम का हम यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे दिया गया है डिवाइस ड्राइवर और यहाँ पे दिया गया है Adobe Reader, Cortana, Windows defragmenter. तो यहाँ पे देखिए डिवाइस ड्राइव ये तो है ही नहीं है, तो अडोब रीडर में हम पीडीएफ को ओपन कर सकते हैं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों अडोब रीडर यानी कि बी, ये इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, वाईफाई का फुल फॉर्म क्या है? तो यहाँ पे है wireless fidelity, wireless factory, wire fire, wireless work fine. यहाँ पे इसका सही उत्तर है वायरलेस फिडेलिटी। तो इसका सही उत्तर है ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की श्रेणी है जहां ईमेल द्वारा अनचाहे संदेश भेजे जाते हैं? जो हमारे जीमेल में अनचाहे मेल्स आते हैं उनको हम किस प्रकार की श्रेणी में डाल देते हैं? तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे floppy mail, spam mail, receive mail, trash mail. तो यहाँ पे हम स्पैम मेल में डालते हैं उनको। तो इसका सही आंसर है स्पैम मेल, यानी कि बी। अगला क्वेश्चन है, एक प्रकाश संवेदनशील उपकरण जो मुद्रित पाठ, चित्र या फोटो को डिजिटल बनाता है उसे कहा जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो जॉयस्टिक, प्रिंटर, स्कैनर, माउस। यहाँ पे ये पूछ रहा है कि जैसे कोई भी लेसन है, कोई इमेज है, फोटो है, उसको हम डिजिटल कैसे बना सकते हैं, यानी हमारे कंप्यूटर पर मोबाइल में कैसे ला सकते हैं। उसके लिए हम यूज करते हैं दोस्तों, या तो हम स्कैनर का यूज करते हैं या फिर हम हमारे फ़ोन से उसको कैप्चर कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसका सही उत्तर है स्कैनर, यानी कि सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे MS Word में गटर किससे संबंधित है? तो यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है, ओरिएंटेशन, पृष्ठ आकार, मार्जिन, समीकरण। तो यहाँ पे इसका सही उत्तर है दोस्तों मार्जिन। मार्जिन में हम जब हम मार्जिन सेट करते हैं हमारे डॉक्यूमेंट का, तब हम गटर का यूज करते हैं। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ। चलिए यहाँ पे मैं चलता हूँ लेआउट में। लेआउट में जाने के बाद यहाँ पे मैं ये एरो है, इस पर क्लिक करूँगा, पेज सेटअप। पेज सेटअप पे क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे सामने ये डायलॉग बॉक्स आ गया। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा गटर। अब गटर हम किस तरह से यूज करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हम गटर दो तरह की यूज कर सकते हैं, एक तो लेफ्ट के लिए यानी कि इस तरफ, और एक टॉप के लिए। तो ये हम क्यों यूज करते हैं, देखिए आपने देखा होगा कुछ ऐसी बुक्स को जो कि उसमें छेद किए जाते हैं लेफ्ट साइड में या फिर टॉप साइड में, और उसमें वायरिंग होती है, तो उनका यूज करने के लिए हम एक अलग से यहाँ पे गटर स्पेस रखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये है, M S Excel function is equal left V M O U two का आउटपुट क्या आएगा? तो जब हम इस फॉर्मूले को यूज करेंगे तो इसका आउटपुट क्या आएगा? अब देखिए आपने मेरे जो फॉर्मूलाज के सभी वीडियोज को देखा होगा तो इस क्वेश्चन का आंसर आप इजीली दे दोगे। यहाँ पर हम इस तरह से फॉर्मूला यूज करेंगे तो इसका जो रिजल्ट है वो क्या आएगा, V M V M O U. तो यहाँ पे इसका सही आंसर है वी एम। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ एम एस Excel को ओपन करके, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है वी एम, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यूज करूँगा is equal left, tab press किया। अब यहाँ पे पूछ रहा है टेक्स्ट, तो आप डबल कोट्स में टाइप कर सकते हो V M O U, double quotes बंद, और यहाँ पे मैं कॉमा लगाऊंगा। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ था दो, ठीक है, तो यहाँ पे हम दो लिखते हैं और ब्रैकेट को क्लोज करते हैं और एंटर करते हैं। तो यहाँ पे क्या आया है, वी एम। अब ये इस तरह से क्यों आया है, देखिए यहाँ पे यदि मैं हटा देता हूँ इसको और मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद इंटर प्रेस करूंगा तो भी वही आएगा, ठीक है। तो लेफ्ट फंक्शन काम इस तरह से करता है, जो भी हमारा टेक्स्ट है उसके लेफ्ट साइड से ये नंबर्स को काउंट करेगा। अब यहाँ पे हम जितना नंबर डालेंगे वो वहाँ तक काउंट करके दे देगा। जैसे कि यहाँ पे मैं तीन डालता हूँ तीन और एंटर करूँगा तो यहाँ पे तीन तक ये इस तरह से ला के दे देगा। मानव और मशीन में अंतर करने के लिए इंटरनेट पर प्रयुक्त चुनौती प्रतिक्रिया प्रमाणीकरण को कहा जाता है। जब हम किसी भी वेबसाइट पर जाते हैं तो वहाँ पर एक प्रमाणीकरण देना होता है हमको। तो चलिए यहाँ पे आते हैं OTP, captcha, QR code, password. तो यहाँ पे इसका सही आंसर है कैप्चा। जब भी हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं तो वहाँ पे कैप्चा फिलअप करने के लिए बोलता है। यदि कोई मानव है तो वो ईजिली फिल कर देगा। ये इसलिए फिल किया जाता है कि कहीं आप रोबोट तो नहीं हो, इसलिए वहाँ पे लिखा होता है I am a not robot. Next question है यहाँ पे MS Word 2010 में सबसे नीचे की क्षैतिज पट्टी है जिसमें पृष्ठ संख्या, शब्द गणना आदि जैसे कई विकल्प हैं। तो ये पूछ रहा है कि MS Word में, देखिए 2010 पे आप ध्यान मत दीजिए, आप सिंपल इसको इस तरह से समझिए कि MS Word में सबसे नीचे की क्षैतिज पट्टी, क्षैतिज पट्टी का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल पट्टी। हॉरिजॉन्टल पट्टी है जिसमें पृष्ठ संख्या, शब्द गणना आदि जैसे कई विकल्प होते हैं। तो क्या टाइटल बार में होते हैं, स्टेटस बार में होते हैं, बोल्ड बार में होते हैं और हेडिंग बार में होते हैं। तो इसका सही उत्तर है स्टेटस बार। चलिए मैं आपको MS Word में ले जाकर के दिखाता हूँ। यह है मेरा MS Word. अब यहाँ पे आपको एक पट्टी दिखाई दे रही है जिसमें हम कई तरह के विकल्प को देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमारा लेआउट किस तरह से है, रीड मोड में प्रिंट लेआउट है और कुछ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ से हम जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं और यहाँ पे पेज संख्या आती है और यहाँ पे शब्द गणना भी है, ठीक है, यानी कि हमारे कितने वर्ड्स हैं यहाँ पे वो भी यहाँ पे बताता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है हमारा एम एस Excel 2010 में चार्ट के प्लॉट क्षेत्र में प्रदर्शित क्षैतिज रेखाओं को कहा जाता है। अब यहाँ पर यदि आपने Excel में चार्ट यूज किया है तो आप इजीली बता सकते हो। जो हमारी आड़ी आड़ी इस तरह से लाइंस होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं एम एस Excel में जब हम चार्ट क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए चार्ट शीर्षक, data point, legend, grid line. तो यहाँ पे इसका सही उत्तर है दोस्तों ग्रिड लाइन। तो चलिए मैं आपको एम एस Excel में ले जाके बता देता हूँ। यहाँ पे हमारा ये एम एस Excel है, मैं जाऊँगा इंसर्ट में और यहाँ पे चार्ट, इस पर क्लिक करूँगा, कोई भी एक चार्ट ले लेता हूँ इस तरह से। अब यहाँ पे जो हमारी ये हॉरिजेंटल लाइंस हैं इनको हम बोलते हैं दोस्तों ग्रिड लाइन। तो इस तरह से आप इस प्लॉट एरिया में जो क्षितिज लाइन, क्षितिज लाइंस यानी कि यानी कि जो आड़ी लाइन होती है इनको हम ग्रिड लाइन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे एम एस पावर पॉइंट 2010 में एनिमेशन फलक का उपयोग क्या है। अब आपने मेरा जो पावर पॉइंट का कंप्लीट वीडियो देखा होगा तो यहाँ पे आप इजीली बता सकते हो। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ए में आप वर्तनी और व्याकरण की जांच कर सकते हैं, आप स्लाइड पर लागू एनिमेशन की एक सूची देख सकते हैं, आप स्लाइड प्रिंट कर सकते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है आप स्लाइड पर लागू एनिमेशन की सूची देख सकते हैं। तो मैं आता हूँ यहाँ पे पावर पॉइंट में, तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ दोस्तों एनिमेशंस में, ठीक है। जैसे ही एनिमेशन टैब में आया तो यहाँ पे एक ऑप्शन है एनिमेशन पेन, एनिमेशन पेन पे क्लिक करूँगा तो मेरे इस स्लाइड में जितने भी एनिमेशन मैंने अप्लाई किए हुए हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें तो एक भी नहीं है, तो मैं इस वाली स्लाइड पे जाता हूँ। जैसे ही मैंने इस स्लाइड को सेलेक्ट किया तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो एनिमेशन लगा के रखे हैं।
तो इस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि हमारे किस स्लाइड में कितने एनिमेशंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। MS Word में क्या होता है? स्लाइड होती है, सीट्स होती है, डॉक्यूमेंट्स होता है। तो यहाँ पे MS Word में होता है डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। और एम एस Excel में क्या होता है? सीट्स होती है, तो इसका मिलान इससे कर देंगे। और एम एस पावर पॉइंट में क्या होता है? स्लाइड्स, तो इसको इससे मिला देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप इजीली देख सकते हो कि MS Word को हमको मिलाना है आर से, यानी कि ये फर्स्ट को आर से, फर्स्ट को आर से और सेकंड को क्यू से, सेकंड को क्यू से और थर्ड को फर्स्ट, अ, पी से, तो थर्ड को पी से। तो इसका सही करेक्ट आंसर होगा दोस्तों सी। अब यहाँ पे मेरा लास्ट क्वेश्चन है, ओ सी आर प्रौद्योगिकी का मुख्य उद्देश्य क्या है? मुद्रित या हस्तलिखित पाठ को मशीन पठनीय पाठ में बदलना, बेहतर दृष्टि गुणता के लिए छवि निर्देश बढ़ाना, सुरक्षित दस्तावेज को इनक्रिप्ट करना, छवि फाइलों को संग्रह की दक्षता के लिए संक्षेपित करना। यानी कि जो ओ सी आर होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए, मुद्रित या हस्तलिखित पाठ को मशीन पठनीय पाठ में बदलना। तो ये थे दोस्तों हमारे 25 क्वेश्चंस जिनका आंसर हमने प्रैक्टिकली समझा है। I hope आपको यहाँ पे ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक अवश्य करना, चैनल पे पहली बार विजिट किया तो इसको सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।